Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो और पूर्व मंत्री Mukesh Sahani के पिता की आज से कुछ दिन पहले निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई थी और उसके बाद Mukesh Sahani के दरभंगा स्थित जो आवास है वहां पर तमाम एनडीए के और इंडिया अलायंस के नेता पहुंच रहे थे, Mukesh Sahani से मुलाकात कर रहे थे। यहां तक कि लालू प्रसाद यादव भी Mukesh Sahani से मुलाकात करने पहुंचे। लेकिन अब जो बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, Mukesh Sahani अब पटना लौट चुके हैं। पटना में कंकड़बाग स्थित जहां उनका ऑफिस है वहां पर Mukesh Sahani है और तेजस्वी यादव भी Mukesh Sahani से मुलाकात करने पहुंचे थे। और अब जो हम बड़ी खबर बताने जा रहे हैं कि Mukesh Sahani से सन ऑफ मलाह से पहुंचे हैं मिलने केंद्रीय मंत्री और Chirag Paswan. देखिए, लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और हाजीपुर से संसदीय क्षेत्र के चुनाव में जीत हासिल की है। Chirag Paswan इस बार हाजीपुर लोकसभा सीट से जीतकर केंद्रीय मंत्री बने हैं और इस बार Chirag Paswan लगातार जिस तरीके से पांच के पांचों सीट जीतकर बिहार ही नहीं बल्कि पूरे देश में अपना पार्टी जो उनका लोजपा रामविलास था उस पर दावेदारी पेश की। और हम बात करेंगे, देखिए, राजधानी पटना के कंकड़बाग स्थित जो Mukesh Sahani का आवास है वहां पर Chirag Paswan मुलाकात करने पहुंचे। और सबसे बड़ा सवाल यह है कि महागठबंधन के Mukesh Sahani जो इंडिया अलायंस में तेजस्वी यादव के साथ मिलकर 2024 के लोकसभा चुनाव में लगभग 230 से अधिक जनसभा को संबोधित किया, तेजस्वी के साथ सहनी की जोड़ी एनडीए के तमाम बड़े नेता पर भारी पड़ रही थी। लेकिन जब आज से कुछ दिन पहले Mukesh Sahani के पिता जीतन सहनी की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई तो सवाल बिहार के पूरे सिस्टम पर खड़ा हो गया। तेजस्वी ने साफ तौर पर कहा कि जब बिहार के इतने बड़े नेता जो पूर्व में बिहार सरकार के मंत्री रह चुके हो, उनके पिता की जब हत्या हो सकती है तो फिर बिहार के जो आम लोग हैं वह कैसे सेफ होंगे। सवाल पूरा सिस्टम पर उठा। तेजस्वी यादव के मुलाकात के बाद अब वहां पर जब केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan पहुंचे, जो एनडीए के प्रमुख दल हैं और केंद्र में नरेंद्र मोदी की जो सरकार बनी है उसमें Chirag Paswan का एक पिलर उसमें भी खड़ा है।
अब Chirag Paswan भी साफ तौर पर बिहार के सिस्टम पर सवाल खड़ा किए। जो सरकार में एनडीए के बिहार में सरकार है, nitishkumar सूबे के मुखिया हैं, तो सवाल nitishkumar पर भी उठ रहा है। और चिराग ने साफ तौर पर भी कहा है कि देखिए बिहार में किस तरीके की घटना हो रही है। Mukesh Sahani के पिता की हत्या पर Chirag Paswan ने भी शोक जताया। चिराग लगभग आधे घंटे तक Mukesh Sahani के पटना स्थित आवास पर रहे। Chirag Paswan मुलाकात किए, साथ ही बहुत सारे मुद्दों पर बातें भी हुई। देखिए बिहार की सियासत में चर्चा है कि Mukesh Sahani महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के पाले में जा सकते हैं, क्योंकि देखिए आगामी 2025 के विधानसभा चुनाव को लेकर बिहार में सियासी सरगर्मी तेज है और Mukesh Sahani पर बीजेपी लगातार निशाना साध रही है। लोकसभा चुनाव में जब बीजेपी का नतीजा आया तो देखिए 2019 के चुनाव के मुकाबले बीजेपी को साढ़े पाँच फीसदी कम वोट 2024 में आया। 2019 में बीजेपी के 19 सांसद थे, तो कहीं ना कहीं देखिए सांसदों में भी कमी आई है और वोट बैंक के परसेंटेज में भी, जो कुशवाहा समाज के वोट बैंक में विपक्ष आसानी से सेंधमारी कर गई, तो सम्राट चौधरी को बीजेपी ने प्रदेश अध्यक्ष पद से हटा दिया और नए प्रदेश अध्यक्ष बने डॉक्टर दिलीप जायसवाल, जो कि अति पिछड़ा वैश्य समाज से आते हैं। तो बीजेपी साफ तौर पर जान चुकी है कि 2025 के विधानसभा चुनाव में उस गलती को नहीं दोहराना है जो 2024 के लोकसभा चुनाव में दोहराया गया। तो देखिए इसी के लिए बिहार में अति पिछड़ा हो या फिर स्वर्ण वोटर, बीजेपी लगातार अपनी पकड़ बना रही है। और Mukesh Sahani को भी ऑफर दिया जा रहा था। देखिए अंदर खाने की हम आपको बात बता रहे हैं, Mukesh Sahani को राज्यसभा भेजने की बात चल रही थी, लेकिन सहनी ने साफ तौर पर उसे इनकार कर दिया है। Mukesh Sahani ने साफ तौर पर कह दिया कि तेजस्वी यादव के साथ है और 2025 में भी तेजस्वी यादव के साथ मिलकर 2025 का चुनाव मजबूती से लड़ेंगे। देखिए लड़ाई 2025 की जो है एनडीए और इंडिया अलायंस के बीच में है। फिलहाल Mukesh Sahani को लेकर जो चर्चा और बिहार की सियासत काफी गरमाई हुई है। Chirag Paswan के जाने के बाद चर्चा और तेज हो गया है कि क्या Mukesh Sahani एनडीए में शामिल होंगे। फिलहाल देखिए कई सवाल बिहार के सियासत में उठ रहे हैं। लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। Bihar Ek Soch के यूट्यूब चैनल पर बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।